महीना शुभ संकेतों का बड़ा लाभ प्राप्ति का। महीना शुभ संकेतों का बड़ा लाभ प्राप्ति का। चाहे कुछ भी हो जाए, प्रयास करना ना छोड़े, दृढ़ता से डटे रहे। दुनिया आपका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती। कोई निंदा करे या झूठी स्तुति करे, लाभ केवल आपका ही है। स्तुति प्रेरणा देती है तो निंदा सुधार करने का अवसर प्रदान करती है। इस बात को मिथुन जातकों ने इस महीने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम जुलाई दो हज़ार तेईस महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम मिथुन राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो अंत तक देखें। व्यक्तित्व की दृष्टि से जब हम विचार करते हैं तब राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। बुद्धि के कारक बुधदेव आपके राशि के स्वामी हैं। उन्हें ग्रहों का युवराज कहा जाता है। प्राकृतिक शुभ ग्रह के रूप में भी बुधदेव की विशेष पहचान है। राशि अधिपति प्राकृतिक शुभ ग्रह होने के कारण एक प्रकार की प्राकृतिक शुभता आप में निर्माण होती है। उनके अनुसार दूसरों का अकारण परेशान नहीं करना चाहिए, यह आपकी मानसिकता होती है। हर स्थिति में हंसते खेलते प्रसन्नता से रहना यह आपका स्वभाव होता है। उसी दिशा में आपका मार्गक्रमण शुरू रहता है। इस महीने राशि स्वामी राशि में होने के कारण आपका वह स्वभाव अधिक वृद्धिगत होगा। महीने के दूसरे सप्ताह में बुधदेव धन स्थान में प्रवेश करेंगे, तब आपका परिवार से सौख्य बढ़ेगा। आपकी वाणी में मिठास और ज्ञान, यह दो चीज़ें एक साथ विकसित होगी। चौथे सप्ताह में लेकिन बुधदेव पुनश्च राशि परिवर्तन कर परिश्रम के स्थान में प्रवेश करेंगे। वह स्थान उन्हें कतई अच्छा नहीं लगता, जिस कारण तब आपके मन में आलस निर्माण होगा, काम न करने की इच्छा आपके मन में निर्माण होगी। राशि स्वामी जब स्वयं तृतीय स्थान में जाता है तब वह आपको परिश्रम करने के लिए सूचित करता है। संक्षेप में इस पद्धति से ही आपके व्यक्तित्व पर शुभ और अशुभ दोनों प्रभाव निर्माण होंगे।
धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो आपके धन स्थान में शुक्रदेव आए हैं। वे आपके पंचमेश और व्ययेश है, अर्थात परिवार के किसी व्यक्ति के पढ़ाई पर खर्च करना, पारिवारिक कार्यक्रम संपन्न होना, वाठी वाणी में मिठास एवं सौंदर्य निर्माण होना जैसे शुभ परिणाम आपको प्राप्त होंगे। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से यह महीना आपके लिए लाभकारी रहेगा, उसका पूरा उपयोग कीजिए। पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो मिथुन राशि के लिए रवि देव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके परिश्रम के कारक हैं। महत्वपूर्ण बात है कि वे आपकी राशि में ही आए हैं। साथ ही परिश्रम स्थान में लाभेश और षष्ठेश मंगलदेव विराजमान हैं। संक्षेप में रवि और मंगलदेव दोनों आपको सूचित कर रहे हैं कि आप बड़ा परिश्रम करें, लेकिन यह बात आपके राशि स्वामी को अच्छी नहीं लगती है। फिर भी रवि अर्थात ग्रहों के राजा और मंगल अर्थात ग्रहों के सेनापति जब आपको परिश्रम करने के लिए सूचित करते हैं तो वह आपके लिए अत्यंत आवश्यक है। इस बात को आपने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख, शांति, इन सभी दृष्टियों से विचार करें तो यह मिथुन राशि के लिए अत्यंत शुभ एवं सुखदायक काल है, ऐसा हम कह सकते हैं। लेकिन महीने का प्रथम और दूसरा सप्ताह सुखदायक रहेगा। साथ ही चौथे सप्ताह में वास्तु वाहन से संबंधित कोई भी व्यवहार ना करें, यह सलाह आपको दी जाती है, क्योंकि उस काल में किए गए व्यवहार से आपको लाभ प्राप्त होने की संभावना कम है। शिक्षा, संतति, प्रणय, प्रेम विवाह, आयोजित विवाह की दृष्टि से विचार करें तो मिथुन जातकों के लिए इस महीने पढ़ाई के लिए यात्रा, पढ़ाई के लिए खर्च, पढ़ाई में सफलता, यह तीनों चीज़ें दिखाई दे रही है। अर्थात यात्रा और खर्च भले ही होने वाला हो, लेकिन आपको सफलता निश्चित रूप से मिलने वाली है। इस बात को आपने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। आपकी संतति इस काल में बड़ा कर्तृत्व करेगी। विवाह इच्छुक जातकों के जीवन में जीवन साथी आने के शुभ योग निर्माण होने वाले हैं। उस दृष्टि से भी यह काल लाभकारी रहेगा। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी, शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो मिथुन जातकों के लिए यह महीना लाभकारी कहा जा सकता है, क्योंकि इस महीने आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें वह प्राप्त होगा, इसीलिए उस दृष्टि से अधिक प्रयास करने चाहिए। प्रतिस्पर्धी स्वयं पीछे हट जाएंगे, शत्रु आपके मार्ग में नहीं आएंगे, लेकिन महत्वपूर्ण दस्तावेज आप कहीं रखकर भूल सकते हैं।
इसीलिए उन्हें विशेष स्थान पर रखें। यह सलाह आपको दी जाती है, क्योंकि आपके साथ ऐसी संभ्रम अवस्था सदैव होती रहती है।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो इन दोनों मोर्चों पर मिथुन जातकों के लिए यह काल सफलता का कहा जा सकता है। व्यावसायिक जातकों को इस काल में बड़ा लाभ प्राप्त होगा। नौकरी करने वाले जातकों की उन्नति होगी, लेकिन उन्हें कई यात्राएं भी करनी पड़ेगी। वह यात्रा भी आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी। संक्षेप में नौकरी और व्यवसाय इन दोनों मोर्चों पर आपको सफलता और लाभ प्राप्त होगा, इसीलिए आपने इस काल का पूरा उपयोग करना चाहिए। विदेश में स्थित मिथुन जातकों की दृष्टि से विचार करें तो उनके लिए धन प्राप्ति के शुभ संकेत दिखाई दे रहे हैं। जो मिथुन जातक विदेश में वास्तु लेने की योजना बना रहे हैं, उनकी इस काल में इच्छा पूर्ति होगी, इसीलिए उन्हें इस दृष्टि से अधिक प्रयास करने चाहिए। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो मिथुन जातकों के लिए यह महीना कई शुभ संकेतों से भरा है। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो भाग्येश भाग्य स्थान में होना, इसे हम अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। कर्मेश लाभ स्थान में होना भी बड़ा संकेत है। साथ ही राशि स्वामी राशि में होना, पंचमेश धन स्थान में होना भी बड़ा शुभ संकेत है। संक्षेप में ऐसे कई शुभ संकेतों से आपकी कुंडली अत्यंत सकारात्मक बन गई है, इसीलिए यह महीना मिथुन जातकों के लिए लाभकारी रहेगा, उसका सदुपयोग कीजिए। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो मिथुन राशि के लिए कर्मेश गुरु महाराज होते हैं, वे लाभ स्थान में विराजमान है। परिणाम स्वरूप आप जितना अधिक कर्म करेंगे, जितने उचित कर्म करेंगे, जितने सकारात्मक और धार्मिक विचारों से कर्म करेंगे, उतनी बड़ी सफलता आपको प्राप्त होगी। उससे आपको उचित लाभ भी अवश्य मिलेगा। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो मिथुन राशि के लिए यह महीना बड़े लाभ का कहा जा सकता है, क्योंकि आपके लाभ स्थान में गुरु, राहु, हर्षल जैसे तीन बड़े ग्रह विराजमान हैं, जिस कारण अचानक अप्रत्याशित रूप से लाभ के भरपूर अवसर आपके लिए निर्माण होंगे। इसीलिए इस काल का पूरा उपयोग करना चाहिए ताकि अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो सके।
व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो विदेश में स्थित मिथुन जातकों के मन में अपने देश वापस आने की इच्छा निर्माण होगी। भारत में स्थित जातकों के मन में विदेश जाने की इच्छा निर्माण होगी। ऐसी एक दूसरे के विपरीत स्थिति इस महीने बन सकती है। अर्थात आप जिस स्थान पर है उस स्थान को छोड़कर दूसरी ओर जाना, यह इस समय काल में आपकी मानसिक आवश्यकता रहेगी। यात्रा आप करने वाले हैं, उस यात्रा से लाभ और प्रगति साध्य होगी। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में रखिए। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी हो नहीं सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान हो नहीं सकता। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से मिथुन जातकों के लिए आठ, सत्रह और सत्ताईस यह दिन विशेष रूप से सुखदायक एवं शुभ रहेंगे। साथ ही छः, पंद्रह, पच्चीस यह दिन अशुभ एवं तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं और समस्याओं का अनुभव करेंगे तो यह मानसिकता आपने पहले से ही बनानी होगी और आगे बढ़ना होगा। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार उपाय का विचार करें तो हर राशि का एक ईश्वर होता है, उसका एक मंत्र भी होता है। उस पर संशोधन कर हमने आपके लिए कुछ विशेष उपाय निकाले हैं। उसमें मिथुन राशि की दृष्टि से विचार करें तो मंगलम भगवान विष्णु, मंगलम गरुड़ ध्वज, मंगलम पुंडरीकाक्ष, मंगलाय तनोहरि, यह मंत्र आपके लिए सूचित किया जाता है। यह मंत्र आपने पहले दिन एक सौ आठ बार जाप करना और उसके बाद प्रतिदिन पांच बार पूरा महीना जाप करना है। उसके शुभ परिणाम आपको प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए यह महीना कैसा रहेगा यह समझाने के लिए हमने कुल बारह वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। कमेंट बॉक्स में जय ज्योतिष लिखना ना भूलें। साथ ही यदि आपको हमसे संपर्क करना हो तो व्हाट्सएप पर मैसेज करें, कृपया कोई भी फ़ोन ना करें, आपका कॉल हम उठा नहीं सकते। आप यदि मैसेज करते हैं तो उस पर रिप्लाई अवश्य दिया जाएगा। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।